आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज लीवर के रेमिडिएशन के लिए उपयोगी एक और बेल की चर्चा करेंगे। cucurbitaceae फैमिली का प्लांट है, कुंदरू कहते हैं हम लोग, coccinia_indica और bryonia_indica भी कहते हैं, तेला कुच्चा भी कहते हैं हिंदी में। वाइट फूल इसके आप देख पा रहे होंगे और पके हुए फल, कितने अच्छे इसके पके हुए फल हैं। इसके पत्र का juice और पके हुए फल और इसके फूल सभी औषधीय गुणों के लिए हम उपयोग में लाते हैं। मित्रों, ये इसके जो पत्र आप देख रहे हैं, पत्र का juice आप अगर सेवन करते हैं, इसको आप पीते हैं 10 से 15 एम एल, तो लीवर की समस्या को ठीक करता है, हेपेटाइटिस की समस्या को ठीक करता है, ओबेसिटी की समस्या को भी ठीक करता है। मुंह में अगर छाले हो गए हों तो इसके पत्र के डिकॉक्शन से हमें गार्गल करना चाहिए, कुल्ला करना चाहिए। कई प्रकार के डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को भी ठीक करता है, मुख में हुए छालों को ठीक करता है। मुख में जो छाले होते हैं, कहीं ना कहीं अगर ये माइक्रोबियल इन्फेक्शन से जुड़े हुए नहीं हैं तो इसका कारण हमारा डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंस भी होता है, तो डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंस को ठीक करने का कार्य करते हैं। मित्रों, हम लोग इसके पत्र का पकोड़े भी बनाते हैं और इसके फल की हम लोग सब्जियां तैयार करते हैं, सब्जियां बनाते हैं जो कि डाइजेशन के लिए, वीक इम्यूनिटी को बनाने के लिए और मिनरल्स की कमी को पूरा करने के लिए। इसके फल के अंदर जो फाइबर पाया जाता है वो हमारे इंटेस्टाइन के लिए बहुत अच्छा होता है और antioxidant फ्लेवोनाइड्स इसके अंदर पाए जाते हैं जो कि कोलोन के अंदर बैक्टीरियल माइक्रोबियल इन्फेक्शन को भी ठीक करने का कार्य करता है। Diabetes के कंट्रोल करने में भी इसके juice का बहुत अच्छा उपयोग होता है। मोटापे को कम करते हुए शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का कार्य करता है। इसका juice पित्त का शमन करने वाला होता है। पित्त से संबंधित जो डिसऑर्डर्स हैं उनमें इसके juice का हमें सेवन करना चाहिए। मित्रों, joint_pain की समस्या हो जाती है, चाहे वो आर्थराइटिस के कारण हो, चाहे गाउट के कारण हो, किसी भी प्रकार के joint_pain की समस्या को ठीक करने वाला होता है। इसके juice का हमें सेवन करना चाहिए और साथ ही साथ इसके पत्र से तैयार किए हुए तेल का हमें मसाज करना चाहिए। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, सिसेमम ऑयल ले लीजिए, तिल का तेल ले लीजिए, उसके अंदर इसके पत्र को हमें पकाना है धीमे धीमे आंच पर और पकने के बाद उसका हमें मसाज करना है। तो आप देखेंगे कि joint_pain में बहुत अच्छा कार्य करता है। मित्रों, इसके फूल का आप infusion बनाकर सेवन करते हैं तो एंटी एजिंग एक्टिविटीज़ के फूल की होती है, रिंकल्स को भी ठीक करता है और डेड स्किन को रिमूव करने वाला होता है।
शरीर के रिजुमिनेशन में काफ़ी अच्छी उपयोगिता इसकी होती है। इसके फूल का infusion कार्डियक डिसऑर्डर्स को भी ठीक करने वाला होता है। आर्टरीज, वेन्स और ब्लड के प्यूरिफिकेशन, इन सब के लिए भी इसकी अच्छी उपयोगिता होती है। इसके फूल का आप infusion कैसे तैयार कर सकते हैं? आप पाँच ग्राम इसके फूल लेकर पचास मिलीलीटर पानी में डाल दीजिए। पानी को पहले आपको अच्छे से गर्म कर लेना चाहिए, उसके बाद फूल डालकर ढककर रख दीजिए। ठंडा होने के बाद छान कर आपको पीना है। दिन में एक बार पर्याप्त होता है। धीरे धीरे स्किन रिलेटेड डिसऑर्डर्स भी ठीक हो जाते हैं, ब्लड का प्यूरिफिकेशन भी हो जाता है, heart को मजबूती देने वाला होता है, इरेगुलर heart बीट्स को भी कम करने वाला होता है, कई प्रकार से गुणकारी होता है। मित्रों, Diabetes के कई प्रकार होते हैं। कुछ Diabetes पित्त के बहुत ज़्यादा बढ़ने के कारण भी होती है, अल्सर की समस्या भी हो जाती है, भूख भी हमें नहीं लगती है, ऐसी समस्याएं भी इसके infusion से ठीक हो जाती हैं। आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। fruits का आप सेवन कीजिए, मिनरल्स की कमी को पूरा करने वाला होता है, इम्यूनिटी को बढ़ाने वाला होता है, बहुत अच्छा ये प्लांट होता है। ऐसी मान्यता है कि कुछ रेप्टाइल्स भी इसका सेवन करते हैं और इसके फ्रूट के अंदर एंटी डॉट प्रॉपर्टीज़ होती हैं और इसका सेवन करने के बाद वो आपस में फाइट करते हैं, आपस में झगड़ा करते हैं। और कुछ तो मान्यता ऐसी भी बताते हैं कि नेवला भी नेवला भी इसका सेवन करके जाता है जब उसका सर्प से सामना होता है, तो एंटीडोट प्रॉपर्टीज़ होती हैं और सर्प के दंश का भी असर नेवले को नहीं होता है। तो उनमें कुछ प्लांट जो नेवला सेवन करता है, तो एक प्लांट ये भी है जिसका वो सेवन करके सर्प से आसानी से सामना कर सकता है। तो कई प्रकार से इफ़ेक्टिव है। हार्मोनल लेवल पे इसकी उपयोगिता है। फीमेल रिलेटेड डिसऑर्डर्स के लिए भी आप इसके पत्र का पाँच से दस एम एल juice दीजिए। साइकिल को प्रॉपर लाता है, मेंस्ट्रुएशन के समय कोई समस्या नहीं होती है और आयरन का लेवल, कैल्शियम का लेवल, मिनरल्स का लेवल शरीर में बना हुआ रहता है, वीकनेस को दूर करने वाला होता है, पित्त का शमन करने वाला होता है। बदलते हुए मौसम में होने वाले बुखार हों, चाहे इम्यूनिटी के कम होने के कारण बुखार हो, स्किन प्रॉब्लम्स हों, उन सब के लिए बहुत अच्छा है। ये cucurbitaceae का एक मेंबर है, ये climber है, गमले में आसानी से हो जाता है। आप इसको लगा सकते हैं, इसके पत्र का juice पी सकते हैं, इसके फल का सेवन कर सकते हैं, फूल का infusion बनाकर सेवन कर सकते हैं। कई प्रकार से इफेक्टिव है। और अधिक जानकारी के लिए हमारी स्पेसिफिक प्लेलिस्ट को आप रेफ़र कर सकते हैं और आवश्यकता अनुसार आप हमें अपने कमेंट्स भी कर सकते हैं ईमेल के माध्यम से, या फिर आप हमें यूट्यूब के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो शेयर अवश्य करें और आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नित्य आने वाली सुबह जानकारी आपको अवश्य मिलती रहे। और इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ कल फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ, नए समाधान के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।